हफ्ते के आखिरी दिन दुनिया भर के बाजारों से आज है फिर से मजबूती के संकेत। दमदार शुरुआत के लिए तैयार होते हैं भारतीय बाजार। बड़ा सवाल है कि क्या आज रेंज को पार करके कुछ बड़े ब्रेकआउट की होगी तैयारी, या फिर हफ्ते के आखिरी दिन फिर से हम रहेंगे ऊपरी स्तरों पर रेंज बाउंड। लेंगे इस सवाल का जवाब। स्वागत है आप सबका Share Bazaar Live में। नमस्कार, मैं हूं Anil Singhvi.
और नमस्कार, मैं हूं दीपांशु भंडारी। एक्शन के लिए हो जाइए तैयार, जहां पर Global Markets का पूरा सहारा है और लग रहा है अनिल जी लंबे समय बाद बाजार भी Friday मूड में अच्छी तरह से शुरुआत कर रहा है।
बिल्कुल बड़े दिनों बाद ऐसा समझ में आ रहा है कि गिरावट में खरीदारी का मामला और धीरे धीरे थोड़ा ऊपर जाने की कोशिश करते हुए दिख रहे हैं बाजार। तो आइए आज के बड़े संकेत पहले देख लें जिनके दम पर हमें अपना ट्रेडिंग सेशन डिसाइड करना है। अमेरिकी बाजारों में उतार चढ़ाव के बीच तेजी होती दिखी, दिन के ऊपरी स्तरों पर जाकर बंद होते हुए दिखे अमेरिकी बाजार। अच्छा एक्शन तेजी का देखने को मिला और सबसे बढ़िया बात है कि सब जगह देखने को मिला, न सिर्फ डाउ में बल्कि नैस्डैक में और S&P 500 सारे इंडेक्स काफ़ी मजबूती के साथ बंद होते दिखे और यही मजबूती हम आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं। कल और परसों दो दिनों के उतार चढ़ाव भरे सेशन के बाद और कल वीकली एक्सपायरी को समाप्त करने के बाद भारतीय बाजार आज सेंचुरी मारने के मूड में है। SGX पर 100 पॉइंट ऊपर खुलने की तैयारी। कमोडिटीज़ में तेज़ गिरावट होती दिख रही, नेचुरल गैस के साथ साथ बाकी कमोडिटीज़ अब भी लुढ़कती हुई दिख रही, जो कि लॉन्ग टर्म हमारे इन्फ्लेशन के लिहाज से एक अच्छी खबर मानी जा सकती है। एक्सचेंजर के नतीजे अच्छे हैं लेकिन गाइडेंस में थोड़ा सा सावधानी भरा माहौल है। तो ये आपके लिए एक ग्लोबल ट्रिगर अमेरिका में कल एक्सचेंजर के नतीजे। तो ये है आज का पूरा का पूरा एक्शन जिनके दम पर हमारा ट्रेडिंग सेशन आगे बढ़ेगा।
बिल्कुल, तो चलिए ये तो है पूरा एक्शन, अहम ट्रिगर्स हैं और अब तो मंथली एक्सपायरी की तरफ भी हम मूव कर रहे हैं सर, तो वो भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिस पर आपकी राय लेनी है ऑफकोर्स। बट एक बार जरा मूड माहौल बाजार का समझ लेते हैं। अच्छा बाउंस बैक आया है, लगातार दूसरे दिन आप Global Markets का भी सहारा इस समय देख रहे हैं सर, कैसे समझना चाहिए, स्पेशली जो कल शाम अमेरिका में थोड़ा बाउंस बैक फाइनली आते हुए दिखा?
दीप, मुझे लगता है कि अमेरिकी बाजार अब रिसेशन की चिंताएं तो खैर है ही है और वो लॉन्गर टर्म में रहने वाली है, लेकिन थोड़ा रिएक्शन महंगाई के कम होने के आसार पर देते हुए नजर आ रहे हैं। मजबूती की वजह थोड़ी बहुत आप ये मान सकते हैं कि जिस तरह से सारे कमोडिटीज़ के दाम तेज़ी से घट रहे हैं, चाहे वो एग्री कमोडिटीज़ हो या फिर दूसरी कमोडिटीज़, नेचुरल गैस के दाम। सबसे बड़ी चिंता इस वक्त दुनिया भर में जो है ना वो एनर्जी कमोडिटीज़ के दाम जो है वो कम होना बहुत ज़रूरी है।
एब्सोल्युटली,
सबको चाहिए कि गैस के दाम कम हो, सबको चाहिए कि आप कच्चे तेल के दाम कम रखें। तो अगर ये दोनों दाम कम रहते हैं तो मुझे लगता है कि ग्लोबल इन्फ्लेशन को कमी लाने में काफ़ी मदद मिलेगी। और कल मुझे लगता है अमेरिकी बाज़ार में जो थोड़ी बहुत रिकवरी निचले स्तर से आई है, थोड़ी बहुत नहीं अच्छी खासी रिकवरी जो निचले स्तर से आई है वो इसी वजह से आई है कि आपके नेचुरल गैस के दाम 10% गिरे हैं, कच्चा तेल आपका $110 के नीचे बना हुआ है ब्रेंट पर, वो एक अच्छा संकेत है।
अच्छी रिकवरी है,
बाकी खाने पीने की चीज़ों में चाहे वो सोयाबीन ले लें, पाम ऑयल ले लें, गेहूं ले लें, इन सब के दाम नीचे, निकल वगैरह के दाम आपके मेटल्स में नीचे होते हुए दिख रहे हैं, कॉपर 16 महीनों के निचले स्तरों पर है।
सब गिरे बिल्कुल। कॉपर 16 महीने के नीचे।
सो I think <clears throat> कहीं न कहीं भले ही रेसेशन के डर से गिर रहे हों, भले लिक्विडिटी कम होने की वजह से उस डर से गिर रहे हों, लेकिन कमोडिटीज़ में गिरावट तो है।
और गिरावट सब तरफ है। और मुझे लगता है कि आगे पीछे बाजार, अब ये बाजार के मूड पर डिपेंड करता है दीप कि आज हमें क्या डिसाइड करना है। आज हमें ये सब दाम घट रहे हैं इसकी वजह से, रिसेशन की वजह से घट रहे हैं, उससे डरना है, वो भी हो सकता है। दूसरी तरफ ये कि ये सब दाम घट रहे हैं इसकी वजह से महंगाई आगे चलते हुए कमी होगी, let's enjoy, वो भी हो सकता है। तो इकोनॉमी की हर एक्टिविटी के दो पहलू हैं। ये तो बैलेंस शीट है, टेली होती है जो हमने सीए में पढ़ाई की है।
करेक्ट करेक्ट,
कोई भी आप एक एंट्री करो उसकी कॉन्ट्रा एंट्री तो होगी होगी, सामने दूसरी एंट्री तो होनी है। तो सेम वैसे ही हिसाब है इकोनॉमी में, कोई भी चीज़ है उसको दो पहलू है ही है। अब बाजार के मूड पे है कि वो उस समय उसको कैसे लेता है, और उस मूड को बनाने में बहुत सारी चीज़ें होती है। पोजिशनिंग होती है आपकी, किस लेवल पर हैं आप वो होता है, माहौल क्या है। सो I think एक दो दिनों से माहौल थोड़ा सा अमेरिका में बेहतर होता हुआ दिख रहा है। बाय ऑन डिप्स का मामला बन रहा है, जो रिसेंट लोज बन गए वो तोड़ने की हड़बड़ी और जल्दबाजी नहीं है, उनको तोड़ने के लिए कुछ और बड़ी और बुरी खबर चाहिए और नई बुरी खबर चाहिए, पुरानी खबरें हम सब पचा चुके हैं ये कह सकते हैं।
एब्सोल्युटली नहीं है,
सो I think थोड़े से बाजार स्टेबल होने की कोशिश कर रहे हैं और धीमे धीमे ऊपर आने की कोशिश कर रहे हैं।
बिल्कुल
तो इन्फ्लेशन की चिंताएं थोड़ी कम। और दूसरी बात यह भी है कि अगर इसी तरह से कमोडिटीज तेजी से घटे तो अगली पॉलिसी के पहले फेड चेयरमैन थोड़ा सा एग्रेसिव होने के बजाय दरें तो बढ़ाएंगे, वापस से आप बॉन्ड यील्ड 4% के ऊपर आ गए, तो ऐसा नहीं कि दरें नहीं बढ़ाएंगे और बॉन्ड मार्केट ये नहीं मान के चल रहा है कि आप छोड़ देंगे, वो तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि अल्टीमेटली जो गैप है 1% की आपकी इंटरेस्ट रेट और 8.5% का इन्फ्लेशन, ये तो चल ही नहीं सकता।
चल ही नहीं सकता।
ये तो बैलेंस शीट ही आपकी बिगड़ी हुई है। मतलब ये तो ऐसी कि आप ऐसा व्हीकल चलाने की कोशिश करें जिसमें एक पहिया तो लगाए ट्रैक्टर का, ट्रैक्टर में बड़ा वाला होता है वो वाला, ट्रैक्टर में छोटे भी होते हैं वो मत समझना, बड़ा वाला जो और दूसरा लगाए साइकिल का, और आप सोचते हो कि ये गाड़ी बराबर से चले, तो वो हो नहीं सकता।
बड़ा वाला, करेक्ट, बड़ा वाला जो है पीछे लगता है, करेक्ट, तो कैसे काम होगा,
तो दोनों व्हील आपके दोनों बराबर होने चाहिए।
वो नहीं हो सकता।
सो I think आपकी नेगेटिव इंटरेस्ट रेट्स इतनी लंबी चल नहीं सकती और इतनी बड़ी चल नहीं सकती।
करेक्ट,
1-2% का हो फर्क आप लंबे समय तक चला सकते हैं। तो -7.5% आपकी अगर रियल इंटरेस्ट रेट है तो मुश्किल तो है ही है।
मुश्किल है।
सो उस लिहाज से बढ़ानी तो ही है, लेकिन बढ़ाने की स्पीड धीमी हो जाए, जो खराब खराब बोलते हैं वो थोड़ा कम कर लें, और इन्फ्लेशन जरूरत से पहले, जरूरत से नहीं, समय से पहले और जरूरत से ज़्यादा कम हो जाए,
तभी बात है।
तो मेरे ख्याल से उस चीज़ों को थोड़ा सा अमेरिकी बाजार डिस्काउंट करने की कोशिश करें। देखिए, नए रिसेशन की खबर बहुत बुरी आए तब बहुत ज़्यादा डरना है, सबको पता है रिसेशन आ रहा है। नहीं, इस तरह के माहौल में ओवर एक्साइटेड भी होना है कि नहीं ये कमोडिटीज़ के दाम घट रहे हैं इसलिए अब सब इन्फ्लेशन का, ये मार्केट की पोजिशनिंग ज़्यादा है बजाय खबरों के रिएक्शन पर। अगर हल्के बाजार हैं थोड़ा बढ़ जाएंगे, हेवी मार्केट है, ये 2 दिन आप अगर आप तेजी कर लो, मार्केट थोड़े हैवी हो गए और ये खबर आई, लोग बोलेंगे नहीं नहीं रिसेशन आ रहा है फिर से दे दो। तो ये बेसिकली ट्रेडिंग मार्केट बन चुका है। ट्रेडिंग मार्केट में सिंपल है, निचले स्तरों पर जब पैनिक जैसा माहौल दिखे ले लीजिए, कोई टेंशन नहीं है। बहुत यूफोरिया जैसा माहौल दिखे दे दीजिए, वापस मिल जाएगा।
वापस मिल जाएगा, लेवल्स मिलेंगे।
ऐसे ही अभी तक तो ऐसा ही लग रहा है।
अभी तक तो वैसे तब देखेंगे बिल्कुल।
जब रेंज तोड़ेंगे तब की तब देखेंगे, जब तक नहीं तोड़ता तब तक ठीक है, एंजॉय।
अच्छा, लेवल्स पर भी आपसे एक बात करनी, बट एक और, क्योंकि कमोडिटी फॉल की बात निकली है तो एक प्रीमियम बना हुआ है, एक डर बना हुआ है मार्केट में रशिया यूक्रेन को लेकर। आज 24 जून है सर, 4 महीने पहले आज सुबह ही हम बात कर रहे थे, सुबह सुबह ही पुतिन साहब ने अनाउंसमेंट कर दिया था कि वो ऐसा करने वाले हैं और युद्ध शुरू हो गया था।
4 महीने हो गए,
जो एक रिस्क प्रीमियम था और एक जो डर बैठा हुआ था, अभी तो कुछ जैसे बग्गा साहब भी पिछले हफ्ते बता रहे थे, यूएस ने कुछ रिस्ट्रिक्शंस चुपचाप हटा भी दिए रशिया की तरफ से, फर्टिलाइजर सप्लाई नॉर्मलाइज हो गया है, एग्रीकल्चर सप्लाई नॉर्मलाइज हो रहा है, तो एक जो रिस्क प्रीमियम बना हुआ था कमोडिटीज़ में, क्या वो भी अब धीरे धीरे घटते हुए दिख रहा है यहाँ से?
बिल्कुल करते हुए दिख रहा है, दिखेगा भी। अल्टीमेटली सबको पता है कि युद्ध लाइफ लॉन्ग चलेगा नहीं। और आजकल पिछली खबर कब आपने सुनी कि रशिया ने इतने गोले दागे और यूक्रेन ने इनके इतने टैंक गिराए?
अब तो आने ही बंद हो गए,
मतलब जो जहाँ बैठा वहाँ बैठा है, जिसने जिस पे कब्जा कर लिया बैठे बैठे, मतलब ऐसा है।
कर लिया।
और नॉर्मल लाइफ जी रहे हैं। मैं तो बीच में एक दो दिन अखबार में फ़ोटो भी देख रहा था कि एक यूक्रेन के जो निवासी हैं वो एक झील के किनारे टेबल पे आराम से पैर लंबे करके बैठे हुए हैं, मतलब नेचर का आनंद ले रहे हैं। सो अब वो it's part of their life.
हाँ बिल्कुल, एक कॉन्फ्लिक्ट एरिया बट बाकी सब नॉर्मल हो गया।
हाँ कि हाँ, मतलब जहाँ है वो वहाँ पे भी जिसका कब्जा है वो तुम्हारा है तो तुम रखो, हमारा है तो हम रखेंगे।
करेक्ट,
तो न इनको आगे बढ़ना न इनको पीछे हटना है, वैसा वाला हाल है। तो आई थिंक कमोबेश मतलब ऐसे तो खत्म हो ही चुका है।
वैसा वाला हाल है,
कमोडिटीज़ को धक्का देने के लिए एक आखिरी चीज़ चाहिए कि ऑफिशियली ये युद्ध खत्म कर ले।
ऑफिशियली युद्ध खत्म हो गया।
जिस दिन ऑफिशियली खत्म करेंगे थोड़ी कमोडिटीज़ और गिर जाएगी। और मुझे तो लगता है दीप उस दिन कमोडिटीज़ का बॉटम बन जाएगा।
हाँ हो सकता है, हो सकता है,
<laughs> जिस दिन ये होगा, हो सकता है उस दिन जो अभी भी मैं जो बार बार बोलता हूँ ना कि कमोडिटी स्टॉक नहीं लेने नहीं, वो हम जिस दिन ये युद्ध खत्म होगा मैं उस दिन कमोडिटी स्टॉक्स पे मैं बुलिश हो जाऊंगा कि वहाँ पे जितना कमोडिटीज़ का रायता फैलना है वो हो जाएगा और उसके बाद वहाँ से खरीदारी होनी चाहिए।
हो सकता है सर, बिल्कुल वैलिड पॉइंट, वैलिड पॉइंट,
सो मैं उस दिन का इंतज़ार कर रहा हूँ, तब लोगों को लगेगा अरे अब तो सब ठीक है, अब तो सब ठीक है, अब कमोडिटीज़ और गिरेगी। जी हाँ, वो आखिरी रिएक्शन होगा और वहाँ पे आपके लिए कमोडिटी स्टॉक्स अट्रैक्टिव हो जाएंगे खरीदारी करने के लिए। आज से ऐसा मेरा सोचना है। Let's hope कि कॉन्ट्रा कॉल काम करे उस वक्त। इसलिए अभी तक हम बहुत ज़्यादा बुलिश हो नहीं पाए कमोडिटीज़ पे। IT पर हम न्यूट्रल से हल्के बुलिश हुए हैं। जहाँ तक रशिया यूक्रेन के ये सारे एक्शन का सवाल है, मुझे लगता है कि दीप पूरे युद्ध में 4 महीनों का अगर आप पीछे जाकर रिव्यू करें तो एक्चुअली देखा जाए तो फ़ायदा सबसे ज़्यादा रशिया और चाइना को ही हुआ है।
एब्सोल्युटली।
रशिया की करेंसी कितना 30-35% बढ़ गई, 7 साल की ऊंचाइयों पर है।
7 साल, 7 साल की ऊंचाई
मतलब पूरे दुनिया में अगर डॉलर के मुकाबले में सबसे ज़्यादा मजबूत कोई हुआ तो रूबल हुआ है, है ना।
रूबल हुआ है, एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली
जिसको आप अच्छा बेसिकली ऐसा देखा जाए तो इकोनॉमिक वार तो रशिया नहीं जीता है, है ना।
जी।
और फ़ायदा हुआ है या तो गल्फ कंट्रीज़ का जिनका कच्चा तेल ऊपर बिक रहा है, ऑयल प्रोड्यूसिंग कंपनीज का, कंट्रीज़ का।
हम्म
दूसरा फ़ायदा हुआ है चाइना का। देखो फाइनेंशियली फ़ायदा हुआ है गल्फ कंट्रीज़ का।
स्ट्रेटेजिकली या पॉलिटिकली फ़ायदा हुआ है चाइना का, कि अब उनको पता है कि अब हमें अगर ताइवान को किसी दिन पकड़ना है, धोना है, तो हमें कोई रोक नहीं सकता।
चाइना का,
जब अमेरिका और यूरोप से रशिया नहीं रोका जा सका तो हम तो बहुत बड़ी चीज़ है, करेक्ट।
बिल्कुल बिल्कुल
तो नुकसान सबसे ज़्यादा हुआ है किसी का तो यूरोप का, मतलब यूक्रेन को छोड़ दें, यूक्रेन का तो खैर है ही है, बट और इज्जत सबसे ज़्यादा किसी की खराब हुई तो अमेरिका की।
जी, अमेरिका की 100% बिल्कुल
और इस बीच में अपना नुकसान करके भी नेट नेट अगर आप देखें तो रशिया जीता ही है, नेट नेट जीता है, नो डाउट फाइनेंशियली नुकसान उनका भी काफ़ी कुछ हुआ है, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन नेट नेट उन्होंने अपनी दादागिरी तो दिखा दी।
जीता ही है, बिल्कुल
सो अल्टीमेटली जो अचीव करना चाहते थे काफ़ी कुछ हद तक कर चुके हैं, अनलेस कि अब उन्हें ऑफिशियली यूक्रेन पूरा अपने अंदर मिला ही लेना है, वो अगर टारगेट होता तो 4 महीने वेट नहीं करते, वो कर भी लेते।
जी, करेक्ट।
सो मुझे लगता है जितना उनका टारगेट था, जितनी उनको पोजिशनिंग करनी थी, वो करके जीत चुके हैं। सो अल्टीमेटली अब ये हर एक के इंटरेस्ट में और स्पेशली यूरोप के देशों के इंटरेस्ट में ज़्यादा है कि विंटर सीजन शुरू हो, सर्दियाँ शुरू हो, उससे पहले ऑफिशियली ये खत्म हो जाए। उन्हें सस्ती गैस, सस्ता क्रूड चाहिए ही, नहीं तो हम तो एक बार फिर भी किसी न किसी तरह से बच जाएंगे, लेकिन वो नहीं बचेंगे। कम से कम 5-7 देश ऐसे हैं यूरोप के जो इस बार उड़ जाएंगे। और मुझे दिक्कत उस बात की और चिंता उस बात की कि अगला फॉल, अगली बड़ी मंदी Global Markets में कहीं यूरोप की वजह से ना आए, क्योंकि एक बार हम रशिया यूक्रेन का युद्ध समझो खराब चलता भी रहता है और हमारा क्रूड $100 के आसपास है भी, तब भी हम एक तरह से किसी न किसी तरह से गिरते पड़ते बचा लेंगे। लेकिन अगर यूरोप के 3-4 देश अगर उड़ गए, दिवालिया होने की कगार पे आ गए, तो Global Markets तो ख़राब होंगे ही ना। तो अगला बड़ा ट्रिगर यूरोप का बन सकता है अगर बना तो, I don't know, अगर ये लंबा चल गया तो बन भी सकता है।
बना था। एक्चुअली वो बात सही है, जो पहले ग्रीस, पोर्चुगल, स्पेन जैसे देशों का डर था, इटली का डर था, I think वो दोबारा आ सकता है इस बार भी, जैसे आप बोल रहे हैं।
हाँ, इटली विटली, हाँ पिक्स कौन सा, नहीं नहीं, हाँ हाँ हाँ, Portugal, Italy, Ireland, Greece, Spain, हाँ पिक्स, नाम में ही सब कुछ है।
पिग्स देश थे, हाँ, आयरलैंड भी था उसमें, हाँ, Portugal, Ireland, Greece, Spain, हाँ, पिग्स देश थे, करेक्ट, हाँ।
परसों ही हमने स्टोरी की थी ना, कल नाम में क्या है, हाँ, नाम है पिक्स, नाम इसीलिए रखा था, सोच समझ के रखा होगा जिसने भी रखा, उसकी क्रिएटिविटी।
<laughs> नाम में क्या है, वैसा हो सकता हो सकता है, एग्जैक्टली,
तो इसलिए मेरा ये समझना है कि ग्लोबली साल भर में आगे के लिए जो रिस्क बनेगी, अब अगली फ्रेश रिस्क दो ही बन सकती है ग्लोबली, या तो रशिया, चाइना, ताइवान बने या फिर यूरोप की बने।
राइट,
बाकी ब्रॉडली मार्केट डाइजेस्ट करके आगे बढ़ चुके हैं।
डाइजेस्ट कर लें, तो ये वाला फैक्टर हो चुका है ऑलमोस्ट।
जी
चलिए, तो ये एक इम्पॉर्टेंट ट्रिगर है। आइए अब बताएं सर हमारे बाजारों के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इनफैक्ट हफ्ते के मंडे काफ़ी ख़राब रहा, वो कैपिचुलेशन हुआ, उसके बाद ट्यूसडे को एक अच्छा अटेम्प्ट था, <clears throat> Wednesday को सस्टेन नहीं कर पाया, हालांकि उतने ख़राब नहीं थे, और फिर कल फिर से बाजार ने अच्छी मूव दिखाई।
करेक्ट।
तो ये जो 15,600 पर वापस बाजार 700 के करीब वापस बाजार आ चुका है 2-3 दिन, अब क्या यहाँ से एक नई मूव के लिए तैयार हो रहा है बाजार?
मुझे लगता है शायद एक दिन और इंतजार करना पड़े नई मूव का, क्योंकि आपके लिए जो कंजेशन जोन है दीप वो है 15,700 से 15,800। संकेत अच्छे हैं, इसमें कोई डाउट नहीं, लेकिन इतने अच्छे भी नहीं कि आप 15,800 को आज पार कर पाएँ। अगर 15,800 को पार करना है, देखिए बहुत ध्यान से सुनिएगा ये मैं बात जो बोल रहा हूँ, अगर हमें आज 15,800 को पार करके एक ब्रेकआउट देना है जिससे अगर लगे कि, और देखिए आज वीकली क्लोजिंग है, हफ्ते का आखिरी दिन है, मुझे 15,775 के ऊपर की क्लोजिंग मिलती है तो एक बड़ा ब्रेकआउट है। और वो ब्रेकआउट इसलिए मायने रखेगा कि ग्लोबल संकेत उतने मजबूत नहीं है, उसके बावजूद अगर हम ब्रेकआउट देते हैं तो ये हमारी ताकत दिखाएगा।
राइट,
देखो हमारी ताकत का पहला अंदाजा कल मिला, सुबह सुबह आप मजबूत खुल गए, जो कमजोरी वो किसी ने एक्सपेक्ट नहीं की थी, मैंने की थी थोड़ी सी, ऑनेस्टली मैंने ये नहीं सोचा था कि 15,350 आज ही आ जाएगा।
राइट
मेरा 425 तक का अंदाजा था कि 425 आएगा या बैंक Nifty भी 33,000 तक आ सकता है।
जी,
33,400 पे हमने शॉर्ट दिया था, करेक्ट, 33,400 पॉइंट तक की दिख रही थी जगह, लेकिन उससे और 400 पॉइंट गिर जाएगा ये नहीं पता था, फ्रेंकली नहीं पता था।
ये नहीं, जी,
तो कई बार होता है। सो कल जो गिरा तेजी से वो बड़ा सरप्राइज था, शौक था, लेकिन उससे बड़ा सरप्राइज मेरे लिए था कि जिस स्पीड से वापस बढ़कर आया वो ज़्यादा सरप्राइज था। क्योंकि क्या होता है जब, और कल पुट राइटर्स कॉल राइटर्स दोनों को अच्छे तगड़े से फटके लगे, मतलब दोनों के गजब वाले नुकसान लगे होंगे। नहीं तो आमतौर पर राइटर आसानी से कमा लेता है, इस मार्केट में कमा भी रहा है। बहुत दिनों बाद कल राइटर को पैसे लगे दोनों तरफ, क्योंकि आप क्या होता है 400 पॉइंट दूर का बैंक Nifty का ऑप्शन राइट करके बैठ जाते हैं, अरे इससे ज़्यादा क्या, Nifty में 200-250 पॉइंट इंटरडे में इससे ज़्यादा क्या, बात सही है, वो फीलिंग आना गलत नहीं है।
झटका लगा बिल्कुल,
लेकिन कल जिस तरह से मार्केट घूमा है वो मुझे लगता है काफ़ी लोगों को, तो एक तो ये चीज़, दूसरी चीज़ जो जिस तरह से पूरी स्क्रीन पर तेजी बनी है और डे हाई पर आप, तो ब्रेकआउट के लिए जो चीज़ आपको चाहिए कि कमज़ोर ट्रेडर्स खाली हो जाए, और कमज़ोर ट्रेडर्स का मतलब ये नहीं कि कमज़ोर ट्रेडर्स हमेशा लॉन्ग वाला होता है, कमज़ोर ट्रेडर शॉर्ट वाला भी होता है, है ना, कमज़ोर तो कमज़ोर ही है।
जी, शॉर्ट वाला भी होता है, बिल्कुल होता है। पुट खरीदा, कॉल खरीदा,
हाँ, सो कल काफ़ी कुछ सफाई हो गई, बच्ची कुछ सफाई कल एक्सपायरी की भी हो गई, वीकली एक्सपायरी की। सो I think आज आपको ब्रेकआउट देने के लिए बहुत बढ़िया दिन है। थोड़ा अगर आपका डाउ 1% बढ़ जाए, 300 350 पॉइंट, और हम 775 800 के ऊपर की क्लोजिंग दे दें, तो अगला हफ्ता शानदार है, और अगले हफ्ते में आप फिर 16,200 तक देख सकते हैं।
शानदार, अरे वाह, तो फिर जोन बढ़ी, ये कंजेशन जोन क्रॉस करनी है।
हाँ, तो हाँ, अगर पार करना है आज का दिन बढ़िया हो सकता है। अभी तक जो संकेत है उससे लगता है पार होगा जी नहीं, अभी तक के अगर होता है तो उसकी ताकत भारतीय बाजारों की बनेगी, न कि ग्लोबल।
अच्छा,
आज हमें अपनी ताकत से बढ़ना है। मुझे अभी तक डाउट है कि हम अपनी ताकत से ब्रेकआउट दे सकते हैं, मजबूत तो हो सकते हैं, ब्रेकआउट देने की ताकत अभी दिखती नहीं।
राइट,
Let's see आज क्या होता है। तो आज 9:15 बजे नहीं, 3:30 बजे का टाइम इंपॉर्टेंट ज़्यादा है आज फिर से।
चलिए,
भले हम मजबूत है, सब कुछ है, हाँ, ऐसा नहीं कि हम बहुत ख़राब हो जाएंगे। आज हम बहुत ख़राब होने की बात नहीं करेंगे ऊपर से बहुत गिर जाएंगे, बहुत ख़राब हो जाए। आज हम बात ये कर रहे हैं कि क्या एक ब्रेकआउट जो चाहिए बाजार को बड़े अगले मूव के लिए, अगर ऊपर की तरफ आना है तो आज का दिन सर्वश्रेष्ठ है।
आज इंपॉर्टेंट, आज की क्लोजिंग इंपॉर्टेंट रहेगी,
775 के ऊपर की क्लोजिंग शानदार है, 700 के ऊपर की क्लोजिंग भी ठीक है, बुरी नहीं है।
शानदार है।
बाकी तो ठीक जो चल रहा है चल ही रहा है। अदरवाइज
ठीक है सर, तो बताइए फिर आज का सेटअप।
सेटअप ग्लोबल संकेत पॉजिटिव साइड पर है, FIs के संकेत न्यूट्रल है, वायदा घरेलू फंड्स के संकेत पॉजिटिव है, FNO neutral है, सेंटीमेंट न्यूट्रल है, ट्रेंड नेगेटिव। बड़े दिनों बाद दीप आज संकेतों में दो चीज़ें देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, दो एक साथ पॉजिटिव आए, नहीं तो आमतौर पर पॉजिटिव सिर्फ एक DIs है, बाकी कोई पॉजिटिव नहीं। तो आज DIs के साथ साथ ग्लोबल पॉजिटिव है। बड़े समय बाद सिर्फ एक ही नेगेटिव है और वो है ट्रेंड, बाकी चार चीज़ें आपके लिए न्यूट्रल है।
ट्रेंड, एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली, बिल्कुल।
तो संकेत बेहतर होते हुए दिख रहे हैं, इसमें कोई डाउट नहीं। Nifty का सपोर्ट जोन 15,350, 15,425 Nifty पर तुरंत प्रभाव से करेगा सपोर्ट का काम, और उसके नीचे 15,175 से 15,300 स्ट्रॉन्ग बाय जोन निकल कर आता है, जो आएगा नहीं, आपको भी पता है। ऊपर की तरफ 15,625, 15,700 इस रेंज में हम पहुंचेंगे, टाइम पास करेंगे। 700 के पार निकल कर भागे तो 735 से 875 तक का रास्ता खुलता हुआ दिखता है, वहां पर आपके लिए प्रॉफिट बुकिंग करने की राय होगी इस रेंज में। अब वो 735 पे कर लेना है, 775 पे करना है, 850 या 900 तक जाना है, वो वक्त बताएगा। बैंक Nifty 32,650, 32,850 ये आपके लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है, इसके नीचे आएगा नहीं, खाली नोट करके रखें। 32,300, 32,425 स्ट्रॉन्ग बाय जोन। ऊपर 33,425, 33,625 तुरंत प्रभाव से ऊपर की रेंज है, इसको पार करके निकले तो थोड़े ब्रेकआउट फिर बैंक Nifty में आता हुआ दिखेगा, तब 33,775 से 33,900 तक जाने की कोशिश हो सकती है, 34,000 तक की बनती है। ये आपके लिए बड़े जोन है, बड़ी रेंज है।
ठीक है सर, सपोर्ट और रेजिस्टेंस आज के लिए।
15,550 के आसपास आप बंद हुए हैं। पहला सपोर्ट दीप है आपका 15,500, 15,425, 375 और 350, ये तो सारे कल तक के हैं। 300 और 200 ये आप खाली वैसे ही नोट करके रख लें। ऊपर की तरफ के लेवल्स थोड़े ज़्यादा हैं, 550 के ऊपर 625 से लेकर 700 तक हर 25 पॉइंट पर आपके रेजिस्टेंस है, 625, 650, 675 और 700। इसके बाद दो इंपॉर्टेंट लेवल हैं मीडियम टर्म के, मीडियम लेवल्स 735 और 775 बड़े लेवल्स के तौर पर। उसके बाद 850 से 900 तक की रेंज निकल कर आती है Nifty में। बैंक Nifty 33,100 के आसपास आप बंद हुए हैं। पहला सपोर्ट सीधा 32,925 पर है, उसके बाद 32,850, 32,800 छोटे लेवल्स हैं, 32,750, 32,700 और 32,625 मीडियम लेवल है, 32,425 और 32,300 फाइनल बड़े लेवल जो आने वाले हैं नहीं। ऊपर की तरफ भी मैंने यहाँ से लेकर 34,000 तक के लेवल दिया, बीच बीच में कट भी किए, नहीं तो लेवल ज़्यादा निकल कर आ रहे हैं दीप। 33,200, 300 और 425 तीन छोटे लेवल्स हैं।
550 और 625 मीडियम लेवल है। 33,775, 33,900 और 34,000 के बड़े लेवल्स के लिए आपको बैंक Nifty में ऊपर ध्यान रखना है। जी।
Understood sir. तो चलिए इंपॉर्टेंट लेवल्स और सारी की सारी रेजिस्टेंसेस आ रही हैं और जैसा अनिल जी कह रहे हैं आज की क्लोजिंग इंपॉर्टेंट है। अगर वो 775 15,775 के ऊपर या आसपास Nifty क्लोज दे देता है तो बढ़िया संकेत रहेगा। डेटा भी समझाएं सर, डेटा का सपोर्ट आज दिख रहा है
FIs की इंडेक्स लॉन्ग पोजीशन 21 से 24% बढ़कर आई है, लेकिन कोई खास दिक्कत वाली बात नहीं है। शॉर्ट कवरिंग भी की है, फ्रेश खरीदारी भी की है उन्होंने इंडेक्स फ्यूचर्स में, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और यहीं पर FIs के डेटा समझाना भी चाहता हूँ दीप। देखिए FIs ने कल क्या किया है, 2320 करोड़ की खरीदारी बिकवाली की है कैश मार्केट में। तो कैश का मार्केट में अब जो रेंज है वो 4000 5000 करोड़ से घटकर अब 2000 करोड़ के आसपास की आ गई है। लेकिन कल के डेटा मैंने FIs के न्यूट्रल दो वजह से रखे हैं। एक तो ये कि 853 करोड़ की खरीदारी की है इंडेक्स फ्यूचर्स में, तो इंडेक्स में हल्की लॉन्ग पोजीशन बनाई, शॉर्ट भी काटे हैं, और 1700 करोड़ के स्टॉक फ्यूचर्स भी खरीदे हैं। तो नेट नेट 2500 करोड़ के डायरेक्शनल खरीदारी उनके ऑप्शंस में है, और साथ ही 2300 करोड़ की बिकवाली कैश मार्केट में, तो वो बराबर हो जाता है। 15,621 करोड़ का ऑप्शंस की खरीदारी का बड़ा आंकड़ा आया है। और ये वीकली आप सोचो दीप, Nifty में ये आंकड़ा देखिए जरा, ऑप्शंस में 15,621 करोड़ की खरीदारी।
कहाँ से आया <laughs> सर?
आम तो FIs का काम क्या है?
हाँ,
स्टॉक्स खरीदना और स्टॉक्स के सामने पोर्टफोलियो हेज करना।
हेज करना
अगर आपको लगता है कि कहीं ऊपर नीचे हो सकता है तो हेजिंग कर लें, हैं। और हेजिंग आप 5-5 7-7 दिन के लिए नहीं करते। आमतौर FIs का, ये फर्स्ट टाइम मैं ऐसा देख रहा हूँ, आमतौर पर FIs का एक्शन मंथली सीरीज में होता है।
मंथली सीरीज में होता है।
वीकली सीरीज के दिन 15,621 करोड़ की खरीदारी ऑप्शंस की। इसका मतलब जो ये ऑप्शंस में भारी भरकम वॉल्यूम जो रोज आप देख रहे हैं, इसमें कई सारे हेज फंड्स बहुत एग्रेसिवली एक्टिव हो गए। बस यहीं पे पैसा बनता है, 200-300 पॉइंट 400 पॉइंट की रेंज में खेलो, कॉल राइट करो, पुट राइट करो, खरीदो बेचो, स्ट्रेडल बनाओ, स्ट्रेंगल बनाओ, जो करना है, बटरफ्लाई करो, ये करो वो करो, ये सब चल रहा है। नहीं तो आप 15,600, इसलिए एक चीज़ तो ये कि इतने बड़े आंकड़े को देखकर ऐसा खुश मत हो जाए कि FI लेने आ गए लेने आ गए, ऐसे नहीं आते लेने, ये सारे एडजस्टमेंट वाले ट्रेड्स हैं और ऑप्शंस के ट्रेडर है।
नहीं, not necessarily. हाँ बिल्कुल।
लेकिन ऑप्शंस में जो वॉल्यूम भारी भरकम बढ़ रहे हैं, इसमें एक चीज़ जो समझ में आ रही है, FIs का भी वीकली सेटलमेंट वाले ऑप्शंस में पूरा का पूरा इंटरेस्ट आ गया
तो वो जो बात कह रहे थे कि गेम अभी इंडेक्स में है, FIs भी वही कर रहे
इंडेक्स में ही। एग्जैक्टली वो दिख रहा है ना। और ये देखो इस पे मोहर लग गई आपकी कि अगर 15,600 करोड़ के ऑप्शन FIs अगर एक दिन में खरीदते हैं, उससे आप समझ में आ जाता है कि पूरा का पूरा गेम आपका
हैं। यहीं पर आ गया, गजब है,
गजब। 15,600 बहुत बड़ा फिगर है, बड़ा फिगर है।
बड़ा आंकड़ा है सर, बहुत बड़ा आंकड़ा है, बड़ा फिगर है बिल्कुल। बट I think लगातार दूसरे दिन स्टॉक और इंडेक्स फ्यूचर्स में खरीदारी भी करी है FIs ने, तो उसका भी सहारा आ रहा है।
हाँ, लगातार दूसरे दिन हुई सहारा है। पुट कॉल रेशियो कंफर्टेबल है 1.03, विक्स 2% घटा है, ठीक है। लॉन्ग पोजीशन आपके पास दो ऑप्शन है, एक तो ये जो कल दिया था वही आज ही रखिए, 15,275 इंट्राडे और क्लोजिंग बेसिस पे। कल भी 15,350 से आप घूम गए।
जो ये एक बढ़िया और थोड़ा दूर का स्टॉप लॉस है। छोटा मीडियम जिसको लगाना है 15,350 का लगाए इंट्राडे क्लोजिंग, और जिसको एकदम छोटा लगाना है वो 15,500 का लगाए। आपकी मर्जी है आपको कहाँ लगाना है, फ्रीडम है आपको।
ठीक है, शॉर्ट साइड पे।
हाँ, शॉर्ट साइड पे, सॉरी बैंक Nifty पर 32,600 इंट्राडे और क्लोजिंग, कल भी यही दिया था, 32,650 से घूम गया, आपका ट्रिगर नहीं हुआ। अगर हो जाता तो दुखी होते, नहीं हुआ तो खुश है। आज अगर आपको छोटा लगाना है 32,900 का लगाइए, बड़ा रखना है तो 32,600, आपकी इच्छा पर है।
ठीक है,
शॉर्ट साइड पर स्टॉप लॉस 15,800 का है, इंट्राडे और क्लोजिंग दोनों। आपको छोटा रखना है 15,700 का भी रख सकते हैं, आपकी मर्जी पे।
ठीक है,
15,700 इंट्राडे क्लोजिंग भी रख सकते हैं अगर आपको ज़्यादा रिस्क नहीं रखनी, और ज़्यादा रख सकते हैं तो 15,800। बैंक Nifty 33,650, इसमें कोई छेड़छाड़ नहीं, ये फिक्स है, 33,650 ही रखना है, इंट्राडे भी क्लोजिंग भी।
अंडरस्टूड। अब आते हैं नई पोजीशन,
सिर्फ एक ही स्टॉप लॉस है जिसमें छेड़छाड़ नहीं, वो बैंक Nifty का Short side पे 33,650, बाकी सब में आपकी अपनी इच्छा है, कम ज़्यादा करना चाहें तो।
bank Nifty. Done sir. नहीं,
और बैंक Nifty में भी चलो और फ्रीडम दे देता हूँ, अगर छोटा करना है तो 33,450 भी कर सकते हैं आप, 200 पॉइंट और नीचे का, चलो ठीक है।
उसमें ठीक है। बताएं सर नई पोजीशंस।
एक तो ये जो कल वाला था दीप, 15,350 15,425 के रेंज में आज मिले तो फिर से खरीदिए, वही सेम स्टॉप लॉस कल वाला 15,275 और वही सारे टारगेट है 500, 550, 600 छोटे टारगेट, 625, 650, 675 और 700 तक के टारगेट के लिए करनी है खरीदारी अगर आ जाए तो।
ठीक है,
और अगर आ जाए तो का मतलब ये नहीं कि नहीं आता। देखो कल किसी ने नहीं सोचा, आया ना।
आया
कल मुझे एक चीज़ का बड़ा अफसोस हुआ, जितनी खुशी मुझे इस बात की नहीं हुई कि एकदम हमने टॉप पे 15,600 पे और 33,400 पे हमने शॉर्ट कॉल दिया, पुट ऑप्शन लेने की राय दी हीरो जीरो, और उसमें बहुत बढ़िया पैसे बन गए या वो कॉल अच्छा हिट हो गया।
जी सर।
उससे ज़्यादा दुख मुझे इस बात का हुआ 15,350 15,425 की रेंज में जब Nifty आया था, ब्लाइंड बाय था।
ब्लाइंड बाय था, मौका था वो 12:30 बजे।
हाँ, उस समय शो भी, अच्छा शो भी नहीं कर रहा था, अच्छा मेरा ध्यान भी नहीं था स्क्रीन पे, मैं पता नहीं कौन सी मीटिंग में, आप ही के साथ तो नहीं था मीटिंग?
नहीं, क्योंकि 12:30 ही हुआ, मैं एंकर कर रहा था उस समय, तो मुझे याद है कि वो नहीं था उस समय,
अच्छा ठीक, हाँ <laughs> अच्छा हाँ, नहीं तो मैं वो सोचा मेरी गलती के लिए किसी को तो जिम्मेदार ठहराऊँ, <laughs> वही ढूंढ रहा था नाम किसका लगा रहा है, <laughs> वरुण।
वरुण के साथ थे।
हाँ, तो उस समय मिस हो गया, नहीं तो वो एक बहुत बढ़िया टाइम था जहाँ पर, और मैं इसलिए मिस होने से मतलब ये आमतौर पर दिन के दौरान 11 से 2 के बीच में मेरा ध्यान कम ही रहता है मार्केट पर, क्योंकि टाइम उतना मिल नहीं पाता।
हाँ जी बिल्कुल।
लेकिन मैं चाहता था पिछले 2-3 दिनों से स्पेसिफिकली कि लोग स्टॉक से इंडेक्स की तरफ मूव हो ताकि उनकी रिस्क कम हो जाए।
हाँ, रिस्क कम हो जाए।
देखो टिके रहेंगे, दो पैसा बनेगा तो मार्केट में मन लगा रहेगा, है ना, कॉन्फिडेंस बना रहेगा, चैनल भी देखेंगे <laughs> ठीक है ना, सो सबका फायदा उसी में। नहीं तो स्टॉक्स में रिस्क थोड़ी ज़्यादा है। अब इंटरडे में कल सोचो अगर स्टॉक्स लोगों ने ट्रेड किए, स्टॉक 7-7, 8-8% ऊपर नीचे हो जाते हैं।
बिल्कुल।
पैसे बड़े लगते हैं, ठीक है। इंडेक्स में उतनी रिस्क नहीं है, रिस्क तो हमेशा है लेकिन उतनी नहीं है।
नहीं है, उतनी नहीं है।
सो मेरा ये समझना है कि इसलिए कल मैं चाहता था कि अगर वो एक कॉल दे पाता कि एकदम और क्या मतलब 33 32,650 mouth watering level bank Nifty पे यहाँ लेने के लिए।
मौका बढ़िया बन रहा था, बहुत बढ़िया मौका।
सो ऐसा गलती से कहीं आज आ जाए फिर से, इसलिए मैं आपको बार बार कल एक और चीज़ बोल रहा था कि जब भी आपको एक्सट्रीम बेरिशनेस दिखे, बहुत ज़्यादा मंदी वाला माहौल दिखे, वहाँ खरीदारी कर लीजिए या वहाँ जाके आउट ऑफ the money का पुट बेच दीजिए।
हाथ से नहीं जाने देना। करेक्ट।
जब बहुत तेजी वाला मामला दिखे वहाँ आउट ऑफ the money का कॉल बेच दीजिए या फिर वहाँ पर आप कॉन्ट्रा कॉल ले लीजिए। तो कल वही किया था हमने। सो अगर आप कॉन्ट्रा कॉल लेकर कर सकते हैं, नथिंग लाइक it. आज उसका फिर से एक टेस्ट होगा कि क्या ऊपर के लेवल पे कॉन्ट्रा कॉल लेना ठीक है, क्या बैंक Nifty या बैंक Nifty आज सही लेवल पे शॉर्ट करना चाहिए। देखते हैं क्या 33,600 पे शॉर्ट बनेगा, क्या 15,700 800 पे शॉर्ट बनेगा। आज उसका लिटमस टेस्ट है, बनेगा नहीं बनेगा उसका अभी से बता देता हूँ। अगर मुझे क्रूड और डाउ फ्यूचर सपोर्ट करते हुए नहीं दिखेंगे ज़्यादा तो बनेगा।
बनेगा
कल हमने पहले शॉर्ट कॉल किया, हमारा मार्केट नीचे आने लगा, डाउ फ्यूचर बाद में गिरा।
बैंक Nifty. यस,
तो आज भी हम वो देखेंगे, अगर ये दो से सपोर्ट नहीं मिला तो ठीक है, लेकिन अगर आपका क्रूड 2-3 डॉलर गिर जाए, डाउ फ्यूचर 200-250 हो जाए तो नहीं करना।
तो नहीं करना है, वो समझना पड़ेगा।
वो सब चीज़ें दिमाग लगानी पड़ेगी। ऐसा मतलब आप आंख बंद करके कुछ भी खड़े गई नहीं, ये लेवल बोला था इसलिए कर दें, उस समय का मूड माहौल भी देखना होता है। ये क्लियर है।
समझ गया सर।
तो ये आपके लिए डेटा। कहाँ थे हम?
अग्रेसिव बैंक, ये Nifty के लिए aggressive buyers।
Aggressive traders buy Nifty, stop loss छोटा सा लगाएं, नहीं छोटा नहीं, 15,350 का बड़ा वाला है, चाहे तो छोटा करना है तो बाद में 15,500 का कर लेंगे, अभी 15,350 रखिए। टारगेट जो बनेंगे 15,625, 650, 675 और 700, ये तो चार विजिबल टारगेट सही है। इसके बियॉन्ड निकले तो 735, 775 मीडियम टारगेट है, 850, 900 के फाइनल टारगेट। बेचना जो चाहते हैं, अब ये ट्रिकी है थोड़ा सा, 15,700 के आसपास बेचना ठीक है, 675, 700 पे थोड़ा सोचिए, टुकड़ों में बेचिए, 735, 775 में थोड़ा थोड़ा और बेच सकते हैं। बेचना टुकड़ों में ही है, एक ही बार में सारा नहीं बेचना है, ये ध्यान रखिए। और स्टॉप लॉस होगा आपका थोड़ा दूर 15,900 का। टारगेट जो बनेंगे 15,625, 550 और 503 टारगेट है छोटे, 425, 375 और 350 फाइनल टारगेट के लिए करनी है Nifty में बिकवाली।
ठीक है सर, ये तो रहे Nifty की बात। और अग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए आज खरीदारी का भी मौका है और बेचने का भी मौका है, बट उस समय का मूड माहौल देखना ज़रूरी है और तब ये कॉल इनिशिएट करना है। बैंक Nifty में क्या करेंगे
एक तो वही कल वाली रेंज है दीप, जहाँ आए तो खरीदना है, 32,650, 32,850 आज लगता नहीं है, लेकिन ऐसा कभी करना और कहना नहीं है कि लगता नहीं है।
फिर?
कल ही अब ताज़ा ताज़ा है कि <laughs> नहीं समझने के बाद भी हो गया, इसलिए लिख के रखना, आ जाए तो ठीक है, नहीं आए तो कोई बात नहीं, लिखा ही ना, ज़्यादा क्या है।
हो गया जी।
32,500 का स्टॉप लॉस है, 32,925, 33,100, 33,203 छोटे टारगेट, 33,300, 350, 400 मीडियम टारगेट, बड़े टारगेट जो समझना समझ लो। यहाँ तक thank you.
दूसरा तरीका है जो ज़्यादा सही है, बैंक Nifty एग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए खरीदने का 32,900 का आपका है स्टॉप लॉस, 33,300 400 दो छोटे टारगेट, 550 600 मीडियम टारगेट। इसके पार निकले तो फिर 775 900 और 34,000 तक के फाइनल टारगेट के लिए एग्रेसिव ट्रेडर्स को करनी है बैंक Nifty में खरीदारी। जो लोग बेचना चाहते हैं बेचने का काम वही करें जो एग्रेसिव ट्रेडर्स है, क्योंकि ट्रेडिंग रेंज के हायर एंड पे आप बेचते हैं तो रिस्क भी स्टॉप लॉस ट्रिगर होने की पूरी रहती है। जरूरी नहीं कि आप 33,425 पे ही बेच दें, लेकिन वहां से आपके मन में आना जरूर शुरू होना चाहिए कल का जो हाई है कि क्या मुझे बेचना है। जवाब हाँ मिले सारी परिस्थितियां देखकर तो टुकड़ों में बेचना शुरू करिए। 425 पे थोड़ा, 550 पे थोड़ा और 625 पे पूरा। 700 का स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस है। 33,700 पार करके टिके तो फिर किसी को इंतजार मत करना कि आके कोई बोलेगा स्टॉप लॉस लगा लो। बिना स्टॉप लॉस लगाए बेचा तो कसम है। <laughs> नहीं, क्या ब्रेकआउट हो जाए कर जाए फिर है ना वो।
करेक्ट।
हाँ, बाद में बोले सर आपने तो बोला था कर देना, मतलब फिर क्या वो सब लोग एक लोट में एक चीज़ मुझे एक एक लोट में पैसे लगा। कौन सा आज तक चैनल पे एक भी कॉल ऐसा आया किसी भी टेक्निकल एक्सपर्ट का जिसमें स्टॉप लॉस ना हो?
सबका होता है
वो कई बार आशु जी भी बोलते हैं कि बहुत पैसे लगे लगे, बात सही लग गए, हम भी जानते हैं, लेकिन अगर आप डिसिप्लिन नहीं रखोगे तो किसके हाथ में?
तो किसके हाथ में?
अब डॉक्टर बोल रहा है भाई दवा खा लेना, आप दवा नहीं खाऊंगा मैं फिर भी ठीक हो जाऊँ, और नहीं हो रहा हूँ तो डॉक्टर जिम्मेदार, ऐसा नहीं चलेगा ना।
बिल्कुल। ऐसा तो नहीं होता ना, ये तो नहीं होता,
तो कोई भी टेक्निकल कॉल कैसा भी हो, स्टॉप लॉस तो दे ही रहे ना, हर रोज दे रहे हैं।
दे ही रहे।
अब आप कहीं तो लगाओ। चलो मान लिया कि मैंने जो दिया वो आपको पसंद नहीं आया, कोई बात नहीं, जरूरी भी नहीं आए, है ना, आप अपनी पसंद का लगा लो, अपने बैंक बैलेंस के हिसाब से लगा लो, कोई हिसाब से तो लगाओ ना।
करेक्ट।
बिना स्टॉप लॉस लगाए ट्रेड करेंगे तो कैसे चलेगा? इसलिए कभी कभी कसम दे देनी चाहिए <laughs> जिसकी लगे उसकी। 33,700 ये क्या समझाने के तरीके हैं मेरे, ताकि क्या लोगों को दिमाग में फिट हो जाए।
ध्यान रहे, बिल्कुल।
33 माफ कीजिएगा, 33,700 का स्टॉप लॉस होगा। नीचे के टारगेट जो बनेंगे, दीप आप पढ़ लीजिए, थोड़ा मैं गला ठीक करें तो
बिल्कुल। 33,300, 33,200, 125, फिर 32,925, 850, 800, 750, 700, कुछ ज्यादा नहीं हो गया? 650 के फाइनल टारगेट, मतलब इतने सारे
इसीलिए आपसे पढ़वाए। तो 32,650 कल के लो सके। एक्चुअली क्या हो गया, 2-3-4 दिनों से है ना दोनों तरफ रेंज बहुत है, तो जब रेंज एक ही रेंज लंबे समय तक चले तो बीच के टारगेट लेवल्स ज़्यादा निकल कर आने लगते हैं, इस वजह से ये सारे
आपको सारे जी ज़्यादा निकल रहे थे। I think वो वीकली मंथली एक्सपायरी तो डेटा भी आप कहते हैं थोड़ा बेटर हो जाता है, ज़्यादा डेटा भी उसका सपोर्ट आता है, क्लियर आ गया।
करेक्ट। तो ये सारे आपके।
ठीक है, तो चलिए ये आपके लिए सारे data. Ban list sir, Delta Corp 2-3 दिन बाहर रहने के बाद वापस आ गया, तो डेल्टा कॉप की फ्रेश एंट्री है बैन में, साथ ही सन टीवी, इंडिया बुल्स और आरबीएल ये अभी भी बैन में बने हुए हैं।
इंपॉर्टेंट लेवल्स वायदा कारोबार।
15,500 बड़ा सपोर्ट, 52 लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट है और जो एग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए खरीदारी करने की राय दी थी 15,350 के स्टॉप लॉस के साथ, उनको बाद में तुरंत खुलने के बाद 15,500 पे स्टॉप लॉस ले आना है। हल्की फुल्की रुकावट 15,700 पर है, ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट नहीं है, 31 लाख शेयरों का ही है। बैंक Nifty नीचे 33,000 हल्का फुल्का सपोर्ट है, 34,000 हल्की फुल्की रुकावट है। डेटा कम है मंथली एक्सपायरी होने के बावजूद। फर्स्ट टाइम ऐसा लग रहा है कि वीकली एक्सपायरी और मंथली एक्सपायरी के डेटा में कोई खास फर्क है नहीं, तो मंथली में भी बहुत ज़्यादा नहीं है। एक ही लेवल अभी जो दिख रहा है वो 15,500 स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के तौर पर डे ट्रेडर्स के लिए थी। बस।
ठीक है सर, चलिए तो पूरा डेटा और आज की स्ट्रैटेजी है तैयार। आइए अब जानते हैं आज की खबरें, ट्रिगर्स और साथ ही इंपॉर्टेंट ब्रोकरेज रिपोर्ट्स भी। कुशल, अरमान और आशीष है तैयार। कुशल, मॉर्निंग, बताएं ट्रिगर्स और खबरें आज की।
मॉर्निंग दीप, ट्रिगर्स के लिहाज से सबसे पहले तो सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम जो है वो आज उसका आवेदन करने का आखिरी दिन है, तो यहाँ पर फोकस रखिए। साथ ही मोतीलाल ओसवाल इनका बायबैक आज से शुरू होने वाला है, 7 जुलाई तक बायबैक शुरू रहेगा, चालू रहेगा। ऑफर प्राइस 1100 रुपये प्रति शेयर तय किया गया है। साथ ही जोमैटो, ये इंटरेस्टिंग है, यहाँ पर फोकस रखिए क्योंकि एक संभावित अधिग्रहण के लिए कंपनी आज बोर्ड बैठक करने वाली है। साथ ही सुवेन लाइफ साइंस, यहाँ पर राइट्स इशू के जरिए फंड जुटाने पर कंपनी की बोर्ड बैठक है। नज़ारा टेक्नोलॉजीज बोनस शेयर इन्होंने जो जारी किए थे 1:1 के रेशियो में, वो एक्स डेट ट्रेड करता हुआ दिखेगा। और खबर के लिहाज से एक्सेंचर के जो कल पोस्ट मार्केट नंबर्स आए थे उसके बाद IT stocks जो है लगातार आज फोकस में रह सकते हैं, क्योंकि नंबर्स के लिहाज से आप देखिए तो जो आय की एक्सपेक्टेशंस लगा रहे थे एनालिस्ट उसको बीट किया है और ब्रॉड बेस्ड डिमांड अभी भी कंपनी को नजर आ रही है। पूरे साल के लिए आय की गाइडेंस 24 से 26% पहले थी और अब बढ़ाकर 25.5 से 26.5% इन्होंने गाइडेंस कर दिया है। हालांकि जो FY22 का जो EPS outlook है वो इन्होंने घटाया है पिछली जो उन्होंने दिया था उसके मुकाबले। आगे चलकर जो न्यू बुकिंग्स है इनकी कंपनी की इस बारी जो आती हुई दिखी है करीबन 10% सालाना आधार पर बढ़ी है और ये कंपनी की second highest ever new bookings आती हुई दिख रही है। तो ओवरऑल नंबर्स तो अच्छे रहे हैं, पर देखना होगा कि जो फुल ईयर का गाइडेंस इन्होंने कम किया है प्रॉफिटेबिलिटी का, उससे IT stocks पर आज क्या इंपैक्ट आता है।
ओके, ये है आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट खबरें और ऑफकोर्स एक्सेंचर के नंबर्स का रिएक्शन भी रहेगा। अरमान, गुड मॉर्निंग, बताएं कौन सी खबरें लेकर आए हैं आप?
सबसे पहले हीरो मोटोकॉर्प पर ध्यान रखिएगा, क्योंकि जो मोटरसाइकिल और स्कूटर की जो कीमतें हैं वो 1 जुलाई से लगभग 3000 तक बढ़ोतरी की जा सकती है। और इसका रीज़न ये है कि जो महंगाई और कमोडिटी के प्राइसेस बढ़े हैं उसको पास ऑन करने के लिए कंपनी ने ये डिसीजन लिया है। टाटा मोटर्स पर ध्यान रखिएगा, क्योंकि जो सरकार ने टाटा नेक्सॉन ईवी में जो आग लगने के मामले में जांच के आदेश दिए हैं सरकार ने, और डीआरडीओ आग लगने के मामले की जाँच भी करेगा। ओएनजीसी पर ध्यान रखिएगा कि उनकी जो सब्सिडरी है ओएनजीसी विदेश ने कोलंबिया में नए तेल कुएं की खोज की है और इस ब्लॉक में जो ओएनजीसी विदेश का जो 70% लगभग जो पार्टिसिपेटिंग हिस्सा है।
HUL पर ध्यान रखिएगा, कंपनी ने बताया कि कंपनी के जो चेयरमैन हैं उन्होंने AGM में बताया है कि मार्केट ग्रोथ में कमी और वॉल्यूम ग्रोथ में गिरावट के बावजूद कंपनी जो है वो जो बढ़ोतरी है प्राइस प्रोडक्ट्स में वो जारी रखेगी। और अंत में वेदांता पर ध्यान रखिएगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का ट्वीट आता हुआ दिखा है। उन्होंने कहा है कि जो फॉक्सकॉन हो, जो इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग जो क्षमता है वो हमारे भारत देश में वो बढ़ाने वाली है और जो सेमीकंडक्टर कैपेसिटी जो मैन्युफैक्चरिंग करने वाली है उसमें वो बढ़ाएगी क्षमता।
बिल्कुल, तो नज़र रखिए सेमीकंडक्टर प्रोडक्शन बढ़ेगा और इसका जो सप्लाई शॉर्टेज पिछले 1.5 साल की परेशानी है वो भी कम होती हुई आपको दिख सकती है। आइए अब डालते हैं नज़र आज की ब्रोकरेज रिपोर्ट्स पर FIR में। मॉर्निंग आशीष, बताएं क्या कह रही हैं आज की रिपोर्ट्स।
Good morning Deepanshu. देखिए मारुति कल काफ़ी बड़े एक्शन में था, आज भी अगर आप देखें तो रिपोर्ट आई है जेपी मॉर्गन की तरफ से, लेकिन थोड़ी सी कंफ्यूजिंग रिपोर्ट है क्योंकि न्यूट्रल की रेटिंग को बरकरार रखा, अपना व्यू चेंज किया है। पहले 7200 का लक्ष्य देते थे, अब 1000 रुपये से लक्ष्य को बढ़ा दिया, 8200 कर दिया है। हालांकि कल की तेज़ी के बाद 8271 के आसपास तो ऑलरेडी स्टॉक आ चुका है। और कमेंट्री भी अगर आप देखें तो थोड़ा सा मान रहे हैं कि कमोडिटीज़ की कीमतों में जो गिरावट आई है इसका इम्पैक्ट पॉजिटिवली तौर पर देखने को मिलेगा, लेकिन जो नए मॉडल्स को लेकर हाइप है वो थोड़ा सा मान रहे कि कंपनी जो है नंबर्स में ट्रांसलेट नहीं कर पाएगी। और लगातार देखें तो रूरल इंडिया में और साथ में CNG variants में इनका जो मार्केट शेयर है वो घटता जा रहा है, लेकिन इसके साथ EPS का अनुमान जो है 9 से 11% बढ़ा दिया है। तो करना क्या चाहते हैं जेपी मॉर्गन मारुति पर, ये समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन फिलहाल के लिए जो लक्ष्य है वो इन्होंने बढ़ा दिया है। पावर ग्रिड पर बैंक ऑफ अमेरिका की तरफ से रिपोर्ट आई है जहां पर खरीदारी की राय को दी है, अपग्रेड किया है रेटिंग को। 132 के आसपास शेयर चल रहा है और मान रहे कि 241 रुपए तक ये स्टॉक जा सकता है। बोल रहे कि स्टॉक के अंदर थोड़ी सी डिफेंसिव कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, डिविडेंड यील्ड बहुत बढ़िया है, करेक्शन आ गया करीब करीब 15% का। लेकिन एक और खास बात करें कि स्टॉक वैल्यूएशन के लिहाज से सस्ता है लेकिन ओवरली सस्ता नहीं है। डिलीवरी यहाँ पर इंटरेस्टिंग रिपोर्ट आई है मॉर्गन स्टैनली की तरफ से, जहां पर इक्वल वेट की रेटिंग के साथ कवरेज की शुरुआत की है। 501 की क्लोजिंग है, 540 रुपए का लक्ष्य दे रहे हैं। ये मान रहे कि भारत में अगर आप देखें तो इंटीग्रेटेड लॉजिस्टिक्स कंपनी में सबसे बड़ी है, ग्रोथ अभी तक काफ़ी बढ़िया देखने को मिल रही है और एडजस्टेड तौर पर एबिटा और मार्जिन में भी देखें तो FY22 में बढ़िया प्रदर्शन रहा। वैल्यूएशन महंगे हैं लेकिन बोल रहे हैं कि जस्टिफाइड है, जिस प्रकार की ग्रोथ प्रोफाइल है कंपनी की, अच्छे वैल्यूएशन जो है यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। मैक्रोटेक डेवलपर्स CLSA की तरफ से रिपोर्ट आई है, अंडर परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है, 1061 रुपये का लक्ष्य है, 1022 के आसपास की क्लोजिंग है। और ये कह रही है कि बैंगलोर मार्केट में जो है एंट्री की है, लेकिन जो मौजूदा चैलेंजेस है वो बरकरार देखने को मिलेंगे। State Bank of India CLSA की तरफ से रिपोर्ट आई है, खरीदारी की राय को बरकरार रखा है, 451 की क्लोजिंग है, 615 रुपये का लक्ष्य दे रहे हैं।
ये कह रहे हैं ग्रोथ और मार्जिन दोनों देखें तो एकदम राइट ट्रैक पर है, वैल्यूएशन भी ठीक ठाक है, जिसके चलते स्टॉक पर भरोसा बना हुआ है। और आईसीआईसीआई बैंक जेफरीज की तरफ से बढ़िया रिपोर्ट है, 700 रुपये की क्लोजिंग है, 1070 रुपये का लक्ष्य दे रहे हैं। और मान रहे कि ग्लोबली अगर आप देखें तो ग्लोबल बैंक्स में इसके वैल्यूएशन जो है सबसे बढ़िया नजर आ रहे हैं, जिसके चलते स्टॉक के ऊपर खरीदारी की राय दे रहे हैं 1070 के लक्ष्य के लिए।
ओके, तो ये तो है फर्स्ट सेट ऑफ बड़ी रिपोर्ट्स, बट कुछ और रिपोर्ट्स भी हैं आशीष, बताएं इनके बारे में।
दीपांशु, रोज लगातार लिस्ट लंबी होती जा रही है, आज भी ढेर सारी रिपोर्ट्स हैं। देखिए Bajaj auto Morgan Stanley equal weight की रेटिंग को बरकरार रखे हैं 4182 रुपए के लक्ष्य के लिए। IT stocks आज फोकस में रहेंगे। टीसीएस पर देखिए तो नोमेरा की तरफ से रिपोर्ट आई है, इंटरेस्टिंग है क्योंकि अभी भी रिड्यूस की रेटिंग को बरकरार रखे हुए, करेक्शन के बाद भी 3309 की क्लोजिंग है और 2950 रुपए का लक्ष्य दे रहे हैं। सिमिलरली विप्रो जो पर भी देखें तो न्यूट्रल की रेटिंग को बरकरार रखा है, हालांकि जो लक्ष्य है वो करंट मार्केट प्राइस से ज़्यादा है, 419 की क्लोजिंग है, 490 रुपये का लक्ष्य दे रहे हैं। इन्फोसिस पर खरीदारी की राय दी है, 1452 की क्लोजिंग है, 1720 रुपये का लक्ष्य दे रहे हैं। HCL take पर न्यूट्रल की रेटिंग को बरकरार रखा है, 971 की क्लोजिंग है, 1100 रुपये का लक्ष्य दे रहे हैं। अंत में L&T यहाँ पर जेफरीज की तरफ से रिपोर्ट आई है, खरीदारी की राय को बरकरार रखा है 2215 के लक्ष्य के लिए।
ओके, तो ये है आपके लिए सारी की सारी रिपोर्ट्स। रिपोर्ट्स में तो पावर ग्रिड पर रिपोर्ट बड़ी दमदार है, है ना।
बढ़िया।
Let's see, आज देखते हैं पावर ग्रिड पर क्या एक्शन होता है। यहाँ एक अच्छी रिपोर्ट आती हुई दिख रही है। आईसीआईसीआई बैंक के टारगेट भी 1070 के जेफरीज के मजबूत माने जाएंगे। मजबूत एक्सपर्ट्स, मजबूत कॉल्स। वक्त है पिक ऑफ the day का। आप सभी महानुभावों को सुप्रभात, स्वागतम। बंसल जी, मंदी में फुल,
नहीं अनिल जी, सुप्रभात अनिल जी, सुप्रभात दीपांशु। अनिल जी देखिए, देखने वाले का होता है ना, जो आप भी बोलते हो, perception lies in the eyes of beholder. तो अनिल जी लाल रंग बुल को चार्ज भी करता है अनिल जी।
बात तो सही है। चलिए, तो आज आप बुल को चार्ज करने की तैयारी में बताएं सर, कौन सा स्टॉक है खरीदने के लिए आज से?
अनिल जी मेरा थोड़ा सा out of the box stock idea है और मेरी खरीदारी की राय है इंडस टावर पर। इंडस टावर को खरीदना है, 206 का स्टॉप लॉस लगाना है, 220 221 के टारगेट के लिए इंडस टावर है मेरा pick of the day. And all those who want to do adventure with Vodafone, please look at Indus Tower. Anil ji मुझे अगर वोडाफोन में किसी को एडवेंचर करना है तो इंडस टावर एक अच्छा बेहतरीन विकल्प लगता है, डिविडेंड भी देता है अनिल जी, और यहाँ कोई झगड़ा नहीं है 500, 600, 700 करोड़ का, तो नीट क्लीन क्लियर है सब कुछ यहाँ पर इंडस टावर के अंदर।
ओके ठीक है, तो चलिए ये है इंडस टावर जहां पर खरीदारी करने की राय बंसल जी की तरफ से आती हुई दिख रही है। कुणाल जी का पिक ऑफ the day भी लेंगे। दीप पूछे कुणाल जी से, और हम हमारा सबका कोई दिखने का मतलब नहीं। दीप और कुणाल जी आपस में दोनों वार्तालाप करें, दो विंडो में दोनों को रख लीजिए, ऐसे जेरोक्स वाले कुंभ के मेले में बिछड़े हुए भाई नजर आएंगे। और पूछ लीजिए, आप ही पूछ लीजिए पिक ऑफ the day.
कल प्री प्लान कर लिया था इसको। <laughs> मॉर्निंग कुणाल जी, बताएं sir pick of the day आपकी।
गुड मॉर्निंग भाई साहब और गुड मॉर्निंग अनिल जी, आप सब दोनों को सुप्रभात मेरी ओर से।
जी।
और मेरी खरीदारी की राय है, एक बहुत विशेष पैटर्न बना है अनिल जी, और मैं उत्सुक था इसको बताने के लिए। अनिल जी, पैटर्न का नाम है डायमंड पैटर्न और इससे आपका परिचय हो रखा है, आपको याद होगा अनिल जी, डायमंड पैटर्न बनता हुआ दिख रहा है अपोलो हॉस्पिटल के चार्ट पर। तो आज मेरी पिक ऑफ the day है अपोलो हॉस्पिटल। अपोलो हॉस्पिटल पर खरीदारी करने की राय है। डायमंड पैटर्न कंप्लीट हो गया, कल इसका ब्रेकआउट आता हुआ दिख रहा है। तो 4000 का पहला टारगेट है 4000 का, और 4000 पार होगा तो 4200 का टारगेट आएगा और तब सबकी बाय कॉल्स भी आएंगी। तो 4000 4200 के टारगेट के लिए अपोलो हॉस्पिटल बाय करें, स्टॉप लॉस रखें 3815 पर। ये सारे लेवल्स फ्यूचर्स के।
अच्छा, ये आमतौर पर डायमंड पैटर्न आपका वो तेजी की तरफ ही आता है ना कुणाल जी? जब पहले भी बीच में एक बार मुझे याद है सबसे पहले आईसीआईसीआई बैंक पे आया था, उसके बाद बड़ी तेजी हुई है।
जी अनिल जी।
कोई ऐसा मंदी के वक्त नहीं आता ऐसा पैटर्न, कोयला पैटर्न टाइप, जो मतलब बहुत ही खराब वाला हो, जैसा डायमंड इतना बढ़िया वाला है, ऐसा कोयले वोयले पे भी कोई पैटर्न तो होगा?
जी अनिल जी, देखिए मंदी के पैटर्न्स तो बहुत हैं, लेकिन इतना अच्छा नाम नहीं है और अनिल जी इतने उत्साह के साथ बताया नहीं जाता है आमतौर पर, क्योंकि अनिल जी उत्साह तो केवल तेजी में ही बनता है अनिल जी।
हाँ। हाँ, ये बात तो सही है, तेजी में तो सबको अच्छा लगता है, मंदी में तो मामला थोड़ा सा ढीला हो ही जाता है। आइए सचिन जी से पूछते हैं उनका पिक।
कुछ लोगों को अनिल जी अच्छा लगता है,
जी सर,
कुछ लोगों को अनिल जी मंदी में भी अच्छा लगता है, लेकिन अधिकांश लोगों को अनिल जी तेजी ही पसंद।
कुछ लोगों को नहीं, ऐसा मुझे नहीं लगता है, एक आध को लगता होगा <laughs> कुछ को तो नहीं है, कुछ में तो एक से ज्यादा हो जाते हैं, बहुवचन। <laughs> चलिए आइए सचिन जी, गुड मॉर्निंग, बताइए sir pick of the day.
Good morning Anil ji, good morning Deepanshu. Anil ji, यहाँ पर लुपिन का जो डेटा है मुझे लग रहा है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, एक ब्रेकआउट की और संकेत दे रहा है। 4 हफ्तों के कंसोलिडेशन के बाद पिछले दिनों में जिस तरीके से इसने इनसाइड बार फॉर्मेशंस बनाए हैं, मुझे लग रहा है वो इनसाइड बार में से एक ब्रेकआउट जल्दी नजर आना चाहिए। तो यहाँ पर खरीदारी करनी है लुपिन के फ्यूचर्स में। कल की क्लोजिंग थी अराउंड 629 के आसपास, तो स्टॉप लॉस आपको लगाना है अराउंड 618 पर। टारगेट ऑन the upside हो सकता है लगभग अराउंड इंट्राडे के लिहाज से 655 का, एंड पोजिशनल टारगेट होगा लगभग अराउंड 680 का, जहां पर उसने एक गैप से एक मूव शुरू की थी ऑन the lower side. तो इमीडिएट बेसिस पे तो मुझे लग रहा है 655 तक की रैली आज के सत्र में ज़रूर देखी जा सकती है। तो खरीदारी करनी है लुपिन में 618 के स्टॉप लॉस के साथ।
618 stop loss, 655 target, खरीदे लुपिन, राय सचिन जी की। हिमांशु जी तैयार है सर, सुप्रभात, बताएं पिक ऑफ the day.
सुप्रभात अनिल जी, सुप्रभात Deepanshu, good morning everyone. Anil ji, मुझे लगता है कि जहां पर जिस सेक्टर में तेजी है उसी के साथ बने रहना चाहिए, ज्यादा एडवेंचर करने लायक बाजार है नहीं। तो ऑटो स्टॉक्स में जबरदस्त ब्रेकआउट्स आए थे कल के सेशन में और मैं उसी स्टॉक के साथ जाना चाहूंगा जो मेरी पिक ऑफ the series भी थी। टीवीएस मोटर्स में खरीदारी करने की राय है। कल एक अच्छा ब्रेकआउट यहां पर आता हुआ नजर आया है, एक नीट क्लीन क्लोजिंग देखने को मिली है, तो यहाँ पर खरीदारी करेंगे। 772 रुपए का क्लोज है, 760 रुपए का एक स्टॉप लॉस मेंटेन करेंगे और 805 रुपए के टारगेट के लिए टीवीएस मोटर्स है मेरी तरफ से pick of the day.
Okay, तो टीवीएस मोटर्स पर भी करें खरीदारी। कल ऑटो स्पेस पर एक बढ़िया मोमेंटम आपको बनते हुए दिख रहा था, देखते हैं आज ये कंटिन्यू हो पाएगा या नहीं, बट सारे स्टॉक्स वहाँ के कल तो एक्शन में थे। हीरो मोटोकॉर्प पर एक बड़ा 6% का ब्रेकआउट आपने आते हुए देखा था, क्या ये सस्टेन कर पाएगा या नहीं? आयशर मोटर्स में भी आपने एक बड़ी मूव देखी थी, ये भी इंटरेस्टिंग रहने वाला है। इनफैक्ट हीरो मोटोकॉर्प पर भी एक राय ले ली जाए, जिस तरह से कल का ब्रेकआउट था, क्या आज ये सस्टेनेबल दिखता है कि नहीं? कुणाल जी, हीरो मोटोकॉर्प 2800 के ऊपर कल की क्लोजिंग सर, माफ कीजिएगा करीब 2675 पर कल की क्लोजिंग थी, आयशर के 2800 की थी। हीरो मोटोकॉर्प पर क्या राय है आपकी?
देखिए दीपांशु, 2800 भी आ जाएगा, कोई ऐसी परेशानी नहीं है। बहुत ज़बरदस्त चार्ट है, मैंने और राकेश जी ने खरीदारी की भी राय दी, बहुत ज़बरदस्त मूव इस पे आता हुआ दिख रहा है। तो 28, 2850 पर ही अगला रेजिस्टेंस है, तो यही टारगेट रख करके बाय करना चाहिए। मुझे लगता है कि जो तीनों चारों जो बड़े ऑटो काउंटर्स हैं जिनमें बड़ा ब्रेकआउट हमने कल देखा है, हो सकता है कि आज कुछ शुरुआती डिप देखने को मिल जाए, लेकिन उसके बाद इसमें वापस से तेजी बनेगी और अभी भी इनमें मोमेंटम बहुत है, तो ऊपर के लेवल्स सभी स्टॉक्स में आते हुए दिखेंगे।
ओके, तो ये है आपके लिए हीरो मोटोकॉर्प, इस पर रखिए नजर। एक बार आयशर पर भी राय ले लेते हैं, अच्छे मोमेंटम में ये काउंटर था। सचित जी, आयशर?
दीपांशु, I think दोनों में से अगर स्ट्रक्चर की बात करें तो आयशर का स्ट्रक्चर काफ़ी बेहतरीन रहा है। इनफैक्ट एक अच्छे higher top higher bottom sequence की शुरुआत उसने काफ़ी लोअर एंड पे ही की थी एंड उसी का ये फॉलो थ्रू मूवमेंट है। तो 2700 का जो एक हर्डल अभी उसने ब्रेक किया है कल के सत्र में, वहाँ से जो फॉलो थ्रू एक्शन नजर आ रही है तो मुझे लग रहा है वो कंटिन्यूड ही रहनी चाहिए। लगभग 2950 2960 एक रिव्यू जोन होगा। इमीडिएट बेसिस पे अगर डिक्लाइंस मिलते हैं तो वो डिक्लाइंस हेल्दी होंगे खरीदारी करने के लिए एंड स्टॉप लॉस आपको लगाना चाहिए लगभग अराउंड 2755 पे एंड अभी भी खरीदारी करने के मौके ढूंढने हैं आयशर मोटर्स में 2960 के टारगेट के लिए।
तो ये है आपके लिए आयशर मोटर्स, जहां पर आपको रखनी है नज़र। इस पर भी एक्शन आपको आते हुए दिख सकता है। एक्शन में रहेंगे कुछ और ऑटो काउंटर्स भी। टाटा मोटर्स, इस पर जो कल एक वीडियो भी चल रहा था, नेक्सॉन, इनकी एक ईवी है जिसमें आग लगी थी वसई एरिया में, उसके मामले में एक जांच के आदेश दे दिए गए हैं। फोकस रहेगा उस पर। हालांकि इतनी सारी गाड़ियों में एक ही गाड़ी पर आग लगी है, बट ऑफ कोर्स क्या इन्वेस्टिगेशन से निकल कर आता है ये देखना इंपॉर्टेंट रहेगा। कल थोड़े मोमेंटम में ज़रूर था टाटा मोटर्स। हिमांशु जी, इसका चार्ट कैसा लगता है सर?
दीपांशु देखिए, जो ऑफ लेट हमने ऑटो पैक में सभी स्टॉक्स में ऑलमोस्ट रैली आते हुए देखी है, कहीं ना कहीं टाटा मोटर्स एक अंडर परफॉर्मर रहा है। हालांकि ये मानना पड़ेगा कि लगभग 370-375 के आसपास एक अच्छा बेस बनाने की ये स्टॉक कोशिश कर रहा है, मल्टीपल टाइम्स वहां पर सपोर्ट लिया है, लेकिन समहाउ अभी तक जो मोमेंटम है वो मिसिंग है। और जब तक ये स्टॉक मुझे लगता है कि 415-420 रुपए के ऊपर क्लोजिंग नहीं देता तब तक कोई शार्प रनअप शायद यहाँ पर आता हुआ नजर नहीं आए। आज इस न्यूज के चलते हो सकता है थोड़ा सा एक इनिशियल एक नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिले, लेकिन ब्रॉडली मुझे लगता है कि यहाँ पर 370 और 400 रुपए की एक ब्रॉड रेंज है जिसमें फिलहाल ये ट्रेड करता हुआ नजर आ सकता है।
ओके, तो ये है आपके लिए बड़ी रेंज टाटा मोटर्स के लिए। आइए दो और खास मेहमान हमारे साथ है तैयार, वागले साहब और सिद्धार्थ सैदानी साहब, दोनों का स्वागत। वागले साहब बताएं sir pick of the day.
Anil ji good morning, Deepanshu good morning.
Morning sir.
मेरा पिक ऑफ the day होगा मारुति, जो कल बड़ा वाला ब्रेकआउट आया है। अभी आज कितने गैप से खुलता है वो देखना पड़ेगा, लेकिन इवन आधे परसेंट गैप से भी खुलेगा तो मैं कहूँगा अपसाइड बाकी है। 8550 का मेरा टारगेट है, जो यहाँ से लगभग एक 300 रुपया है, और मेरा स्टॉप लॉस होगा 8190।
ओके, 8190 के स्टॉप लॉस के साथ 8550 का टारगेट, खरीदे मारुति। सिद्धार्थ जी सुप्रभात, आपकी पसंद का share sir?
Good morning Anil ji, good morning Deepanshu और सभी को। जो इतने सारे ऑटो सेक्टर्स के स्टॉक्स के नाम आ रहे हैं अनिल जी, तो इनके चक्के कहां से आएंगे? तो इनके ऑफ रोड टायर की कंपनी वो है बालकृष्ण इंडस्ट्रीज। इस पे खरीदारी की राय। एक्सपोर्ट्स काफी दमदार है और इनफैक्ट एक्सपोर्ट्स में अगर बात करें तो 5.6% का जो एक्सपोर्ट का इनका मार्केट शेयर है वो डबल करने की योजना है 10% पे। तो बालकृष्ण इंडस्ट्रीज ऑफ रोड यानी ट्रैक्टर्स वगैरह जो बड़े बड़े टायर्स लगते हैं वो बनाती है ये कंपनी और उसके एक्सपर्ट है। तो इस पे खरीदारी की राय। अगर शॉर्ट टर्म के लिए खरीदना हो तो 2280 का शॉर्ट टर्म टारगेट होगा। अगर लंबे समय के लिए आपने रख लिया तो 3066, 3066।
चक्का, चक्का बनाने, चक्के शब्द बहुत दिनों बाद सुना है।
बहुत सुना, बहुत सुना है।
ये चक्का शब्द ओरिजिनल मतलब ओरिजिन हिंदी उर्दू कौन सी भाषा से? चक्का, चक्का जाम, हाँ?
चक्का जाम कहते हैं, सिद्धार्थ जी से पूछते हैं।
कोई किसी को, हाँ कुणाल जी बताइए।
अनिल जी मुझे लगता है चक्र जो शब्द है अनिल जी उसी से आया है ये चक्का, और ये मशहूर तब हुआ अनिल जी जब ये चक्का जाम की शुरू हुई अनिल जी रीति,
नहीं वो तो समझ गया मैं, चक्का जाम से हाँ, लेकिन चक्का शब्द चक्र से तो नहीं लग रहा, पता नहीं, हो सकता है।
तो वहां से अनिल जी चक्का शब्द आया।
तो चलिए, चक्के बनाने वाली कंपनी कौन सी थी, मैं तो ध्यान ही मेरे चक्के में रह गया। अच्छा, बालकृष्ण इंडस्ट्रीज, यहाँ पर खरीदारी करने की राय 2140 के आसपास है ये स्टॉक और यहाँ पर खरीदारी करें 2280 और 3066 के टारगेट के लिए।
ओके, तो बालकृष्ण इंडस्ट्रीज पर भी रखी नजर। I think कल थोड़ा डिविडेंड एडजस्टमेंट भी था इस काउंटर में।
आज भी ये फोकस में रहने वाला है, देखते हैं किस तरह की परफॉर्मेंस इससे आएगी। अच्छा सिद्धार्थ जी, एक्सेंचर के नतीजे आए हैं, रेवेन्यू अच्छा रहा इनकी, ग्रोथ गाइडेंस इन्होंने बढ़ाई है, बट अनुमान का मुनाफा, मुनाफे का अनुमान घटा है, माफ कीजिएगा। ग्रोथ गाइडेंस बढ़ाई है, रेवेन्यू गाइडेंस बढ़ाई है, बट मुनाफे का अनुमान घटा है। कैसे देखते हैं सर इसका इंपैक्ट, एक्सेंचर के जो नतीजे आए हैं?
मैं पॉजिटिव देखता हूं दीपांशु सारी IT stock के लिए, क्योंकि IT stock बड़े पिटे हुए थे करीबन 3 महीने से। मैं मानता हूं कि यहाँ पे अगर गाइडेंस इंप्रूव हुई है in terms of revenue growth, तो ये सारी कंपनियों के लिए फायदेमंद रहेगा और उसमें से सबसे ज्यादा मुझे लगता है कि इंफोसिस के लिए फायदा हो सकता है, क्योंकि इंफोसिस एकमात्र कंपनी है जो अपनी गाइडेंस इंप्रूव करते जा रही है। खाली एक पिछला क्वार्टर था जो एक मिस आया था in terms of quarterly performance, but overall IT space के लिए बहुत पॉजिटिव है। टॉप पिक रहेगा इंफोसिस फॉलोड बाय टीसीएस।
तो इन्फोसिस और टीसीएस ये टॉप पिक्स रहेंगे। कल हमने IT में एक बाउंस बैक भी देखा है, देखते हैं आज ये बाउंस बैक अगर सस्टेन कर पाता है कि नहीं। एक्शन में तो ये सारे काउंटर्स आपको बनते हुए दिखेंगे भी। IT का भी सहारा बाजार के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इंपॉर्टेंट रहेगा HUL, यहाँ पर मैनेजमेंट की तरफ से कुछ कमेंट्री भी आई है, सिद्धार्थ जी को तो काउंटर पसंद भी है। चार्ट्स क्या कह रहे हैं HUL के? बंसल जी जरा इस पर एक बार अपनी राय दें। चेयरमैन साहब ने कहा है कि ये आगे दाम बढ़ाते रहेंगे, इवन if it means कि शायद थोड़ी वॉल्यूम्स में गिरावट आ सकती है, बट ये अपने प्राइस हाइक्स कंटिन्यू करेंगे। कल डेज हाई पर बंसल जी HUL बंद हुआ था।
देखिए दीपांशु, मुझे तो HUL अच्छा लग रहा है। इनफैक्ट HUL, Balkrishna industries सब पिक ऑफ the day की लिस्ट में आते हैं, बट मैंने इंडस टावर इसलिए लिया क्योंकि मुझे भरोसा है कि कोई उसको लेगा नहीं। HUL में भी खरीदारी की राय है, नीचे में 2200 रुपए का अच्छा सपोर्ट है, उसके नीचे का स्टॉप लॉस 2340, 2340 पहला टारगेट है। HUL को भी इन स्तरों पे खरीदना चाहिए।
ओके, तो HUL को भी इन स्तरों पर आप खरीद कर चले, ये आपके लिए राय आ रही है। काउंटर फोकस में भी रहने वाला है। फोकस में रहने वाला है जोमैटो, और यहाँ पर आज बोर्ड की बैठक है, एक संभावित अधिग्रहण पर कंपनी विचार करने वाली है। सिद्धार्थ जी इस पर कोई राय? ब्लिंकिट के एक्विजिशन पर को आज शायद मंजूरी मिल सकती है। जोमैटो रिसेंट लेवल से इसने रिकवर किया है और अब 70-65 की रेंज में स्टॉक टाइम स्पेंड कर रहा है। जोमैटो पर आपका व्यू कोई?
देखिए दीपांशु, अभी खरीदारी की राय तो हम नहीं दे रहे हैं। ओवरऑल पर्सपेक्टिव से मैं मानता हूं कि काफी हद तक स्टॉक करेक्ट हो चुका है, तो अगर किसी को टर्न अराउंड स्टोरी, क्योंकि लॉस मेकिंग कंपनी है, टर्न अराउंड स्टोरी के हिसाब से देखना हो और अगर प्लेटफॉर्म बिजनेस पे कोई बेट करना हो तो जोमैटो एक विकल्प हो सकता है, पर ध्यान रखिएगा 1 से 2 सालों के लिए ही आप इसको लेके रखें पोर्टफोलियो में। मेरे पर्सपेक्टिव से दीपांशु, मैं जोमैटो से अभी फूड ऑर्डर करता हूं रादर देन स्टॉक।
खाना मंगाइए जोमैटो से, इनके जो सर्विस है उसका यूज़ करिए, बट फिलहाल स्टॉक पर दिलचस्पी नहीं है। सचिन जी चार्ट्स पर कैसा लग रहा है? I think कुछ समय पहले आपने शायद SPL में इसको रिकमेंड भी किया था, कोई व्यू 70 रुपए पर जोमैटो?
जी दीपांशु, इनफैक्ट 57 लेवल के आसपास से हमारी एक बाई की यहाँ पर ओपिनियन रही है। 80 का पहला टारगेट तो यहाँ पर अचीव हो चुका है एंड मुझे लग रहा है यहाँ पर एक फॉलो थ्रू एक्शन जरूर बनना चाहिए। सो लगभग 95 से 100 के आसपास के स्विंग्स बनने की एक्सपेक्टेशन होगी। तो यहाँ पर मुझे लग रहा है जिस तरीके से कंसोलिडेशन है वो काफ़ी हेल्दी है एंड एक ट्रेंड रिवर्सल के संकेत यहाँ पर ऑलरेडी रिकन्फर्म होते जा रहे हैं। तो मुझे लग रहा है यहाँ पर अभी भी खरीदारी करने के मौके ढूंढने चाहिए। स्टॉप लॉस आपको यहाँ से काफ़ी क्लियर है, लगभग around 54 on a weekly closing basis होगा and on the higher side मुझे लग रहा है 100 के आसपास के मूव जल्द ही कुछ महीनों में नजर आने चाहिए जोमैटो पर।
जोमैटो पर आपको रखनी है नज़र, ये आज फोकस में भी रहेगा, बोर्ड बैठक भी है इसकी और देखते हैं क्या निकल कर आता है। बाय the way Balkrishna आज ही डिविडेंड के लिए एडजस्ट हो रहा है, 4 रुपए का डिविडेंड का एडजस्टमेंट होने वाला है। तो जो आपके लिए व्यू है बालकृष्ण का, सिद्धार्थ जी का, हालांकि सिद्धार्थ जी तो पोजिशनल व्यू देते हैं, ट्रेडिंग एक दो दिन के ट्रेड के हिसाब से नहीं है, बट हाँ सुबह आपको थोड़ी कमजोरी बालकृष्ण में दिखेगी क्योंकि ये डिविडेंड के लिए एडजस्ट होगा, उसके बाद का आप अपना व्यू इस पर बनाकर चल सकते हैं। तो नजर रखिएगा, ये भी एक काउंटर आज फोकस में रहेगा। वेदांता फोकस में रहने वाला है, फॉक्सकॉन के साथ इनका जेवी है सेमीकंडक्टर्स बनाने के लिए और प्रधानमंत्री मोदी का ट्वीट आया है, फॉक्सकॉन मैन्युफैक्चरिंग क्षमता का विस्तार करेगी और मोर इंपॉर्टेंटली सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग क्षमता का विस्तार करेगी। भारत में ये यूनिट लगाने वाले हैं। पहले भी खबर आई थी कि 2 साल में वेदांता फॉक्सकॉन जेवी की भारत में सेमीकंडक्टर प्लांट लगाने की योजना है भी। वेदांता वागले साहब कल थोड़ा कमजोर जरूर था बाकी मेटल्स के साथ साथ, बट 220 के आसपास की क्लोजिंग, चार्ट्स पर कोई राय?
दीपांशु, पैटर्न बहुत ज़्यादा बिगड़ा हुआ है और बाय भी करेंगे तो फिर भी बाउंस बैक के लिए करेंगे, जो मुझे नहीं लगता है 235 240 के ऊपर जाएगा, अभी 220 के आसपास है, तो वो भी बाउंस बैक ही माना जाएगा। तो मैं इमीडिएटली अगर ट्रेड करना है तो 240 तक के माहौल में थोड़ा सा बाउंस बैक एक्सटेंडेड आएगा तो भी 240 के ऊपर जब तक क्लोज नहीं होता है मेरे लिए ये स्टॉक वीक ही होगा। ऑब्वियसली ये लेवल पे इतने गिरने के बाद बेचना भी डजंट मेक सेंस, क्योंकि ये सपोर्ट के लेवल के आसपास है जो 210 200 के आसपास है, वो भी ब्रेक होगा ये मेरा मानना नहीं है।
तो यह है आपके लिए वेदांता जिस पर रखनी है आपको नजर। आज की दमदार रिपोर्ट आई है पावर ग्रिड पर, 132 की कल की क्लोजिंग थी, 241 का टारगेट दिया गया है, 100 रुपए से ज्यादा की, माफ कीजिएगा कल की क्लोजिंग यहाँ पर 208 की थी और उसके सामने आपको 241 का टारगेट दिया। फिर भी करंट लेवल से भी देखें तो डिसेंट अपसाइड है। एक बार जरा इसके चार्ट पर राय ले ली जाए पावर ग्रिड, हिमांशु जी।
बिल्कुल दीपांशु, देखिए काफी हद तक ये स्टॉक जो है एक अपने अप ट्रेंड को अभी तक इंटैक्ट रखे हुए है बाजार की करेक्शन के बावजूद भी, और एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है 200 के आसपास जो कि स्टॉक ऑफ लेट टेस्ट करता हुआ नजर आया है।
तो अगर रिवॉर्ड टू रिस्क यहाँ से देखा जाए तो बिल्कुल यहाँ से एक अच्छी अपसाइड देखने को मिल सकती है। सबसे बड़ी बात है कि स्टॉक अपने एक लॉन्ग टर्म मूविंग एवरेज के सपोर्ट के पास है, जो कि अभी भी राइजिंग ट्रेंड में है, जिसका मतलब यह है कि इन लेवल से खरीदारी आते हुए नजर आ सकती है। इमीडिएट शॉर्ट टर्म में 220 225 तक की गुंजाइश बनती है और मुझे लगता है कि क्लोजिंग बेसिस पर यहाँ पर अगर किसी के पास तेजी की पोजीशन है तो एक छोटा 190 रुपए के नीचे का स्टॉप लॉस की पोजीशन लगाकर पोजीशन में बना रहा जा सकता है।
ओके, तो ये है आपके लिए पावर ग्रिड, जहां पर रखनी है नजर। आज एक्शन में ये काउंटर भी आ सकता है।